नमस्कार, मैं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। पटना के मीठापुर बस स्टैंड के बंद होने के बाद अब बस यात्रियों का नया अड्डा पाटलिपुत्र बस स्टैंड बन चुका है। नया नवेला पाटलिपुत्र बस स्टैंड अब बिहार का अंतर्राज्यीय बस अड्डा बन चुका है, जिसका एक और नाम ISBT Bairia भी है। यहाँ से सिर्फ बिहार के अंदर ही नहीं बल्कि बिहार से बाहर दूसरे राज्यों से भी बस यात्री आते हैं। ऐसे में यात्रियों की संख्या बड़ी होने के कारण यह जरूरी हो चुका है कि सुरक्षा व्यवस्था का लेवल भी हाई होना चाहिए। पुख्ता सुरक्षा व्यवस्था तैयार करने की जिम्मेदारी पटना जिला प्रशासन की है। ऐसे में प्रशासन मुस्तैदी के साथ जायजा ले रही है। आपको बता दें कि पाटलिपुत्र बस स्टैंड अभी नया नया बनकर तैयार हुआ है, इसलिए यहां कई सुविधाएं अभी पूरी तरह से बहाल नहीं हुई है, लेकिन यात्रियों की बढ़ती संख्या को लेकर तेजी से काम को पूरा किया जा रहा है। हाल ही में पटना डीएम और एसएसपी खुद ही नवनिर्मित पाटलिपुत्र अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल की सुरक्षा व्यवस्था का निरीक्षण करने पहुंचे थे, जहां उन्होंने कई जरूरी निर्देश अधिकारियों को दिए। दरअसल ISBT से अब देर रात को भी लंबी दूरी की बसें खुलने लगी हैं। ऐसे में जरूरी है कि बस स्टैंड परिसर हाई क्वालिटी के CCTV कैमरे से लैस हो, जिसकी मदद से हर गतिविधि पर अधिकारियों की सीधी निगरानी बनी रहे। ऐसे में चोर, उचक्के या फिर आपराधिक प्रवृत्ति के लोग दूर दूर तक नजर नहीं आएंगे और यात्रीगण अपने साजो सामान के साथ स्टैंड परिसर में रुक सकते हैं। इसके लिए फिलहाल यहां बस के परिसर और बाहर में 32 और CCTV कैमरों को लगाया जाएगा। यहां पहले से 16 CCTV कैमरे लगे हुए हैं। 32 और नए CCTV लगने के बाद इनकी संख्या 48 हो जाएंगी। इससे सुरक्षा व्यवस्था और भी मजबूत हो जाने वाली है। इसके अलावे बैरिया में पुलिस चौकी भी शुरू हो गई है। बैरिया ओपी में प्रभारी के अलावे पुलिस फोर्स के रहने और ऑफिस की भी व्यवस्था की गई है। यहीं से बस पड़ाव की सुरक्षा व्यवस्था की कमान संभाली जाएगी। ISBT में अलग अलग शिफ्ट में सुरक्षा कर्मी भी तैनात होंगे। ऐसे में लोगों की किसी प्रकार की शिकायत के निपटारे के लिए सुरक्षा कर्मी नजर बनाए रखेंगे। बताते चले कि लगातार कई दिनों से बस मालिक और ट्रांसपोर्ट कंपनियां सुरक्षा मुहैया कराने की मांग कर रहे थे, क्योंकि सुदूर राज्यों के लिए रातों में बसें खुलने शुरू हो गई है। इसके साथ ही परिसर में LED light, पीने के पानी, शौचालयों की संख्या आदि बढ़ाने पर जोर शोर से काम चल रहा है। इसके अलावे बस स्टैंड में यात्री प्रतीक्षालय, बस के आने और जाने के लिए प्लेटफॉर्म और अनाउंसमेंट सिस्टम समेत कई अन्य बुनियादी सुविधाएं हैं। इसके अलावा जिला प्रशासन ने 100 बसों की जगह बढ़ाने के लिए परिसर के जगह को व्यवस्थित करने का निर्देश दिया है। इससे बसों के लिए काफी जगह मिल सकेगी। दरअसल सड़क पर डिवाइडर न होने से जाम की स्थिति बदतर होती जा रही है, इसलिए उस रोड पर जल्द ही डिवाइडर निर्माण का काम किया जाएगा। ओवरऑल बात यह है कि नए बस स्टैंड शिफ्ट होने वक्त यात्री के साथ बस मालिकों को भी कई तरह की आपत्तियां थी, इसलिए नए बस स्टैंड को हर तरीके से अत्याधुनिक सुख सुविधाओं और सुरक्षा से लैस करना प्रशासन की जिम्मेदारी है, ताकि यात्रियों और वाहन मालिकों को लेस मात्र असुविधा ना हो सके। पहले वाला बस स्टैंड मीठापुर में 8 एकड़ में बसा था, जबकि नवनिर्मित ISBT Bairia 25 एकड़ में बसा है। इसमें से 10 एकड़ में केवल भवन बनाकर जरूरी सुविधा मुहैया कराई गई है। वहीं 11 एकड़ में बसों की पार्किंग की व्यवस्था की गई है। इसलिए मीठापुर बस स्टैंड से बेहतर और आधुनिक सुविधा पाटलिपुत्र बस टर्मिनल पर मुहैया कराई गई है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।